बासवार के पहाडी इलाकों में खुबसुरत वादियों के बीच इस्तित है जगमेरु धाम 1300 मीटर की उचाई पे माही रोड पर यह स्थल मौजूद है जीला मुख्याले से करीब 14 किलो मीटर की दूरी पर नीले आसमानों को छूती जगमेरु पहाडी से देखने वाले कुदरती नजारे बारिश में देखते ही बनते हैं पहाडी पर स्थित हनुमान जी का मंदिर और यहां का प्रकरतिक सौंदर्य, हजारो शद्धालू और परेटक रसीकों के लिए मानसुन में आकर्शन का खास केंद्र बने हुए हैं हनुमान जी के धाम पर यहां मन की मुराद भी पूरी होती है और गजब की हर्यादी दिल दिमाग को सकून भी पहुचाती है बासवाड़ा पुर्व में डुंगर पूर रियायत का ही हिस्सा रहा कहा जाता है कि राजा जगमाल सिंग को बासवाड़ा विरासत में मिला था इस एतिहासिक धरोवर की खूपसूर्ते को अधिक निखारने और यहां आने वाली लोगों की सुविधा के लिए वर्तमान में विकास कार्यों को क्रियावनती करने की जबरदस्त आवशकता है दर्शनार्थियों के लिए मुद्भू चुविधाव तक का अभाव है जगमेरु धाम के डैवलप्मेंट के लिए जिम्मेदार लोग ध्यान दे तो जगमेरु धाम की बात ही कुछ और हो सकती है कि इसनि ये जह बाद में ये जांबू और भम्रकडा ये पुरानी डोक्रे अमएर बाप्त दा सेफ्ते सेफ्ते आ रहे थे इसके बाद में ये जो कि हम भी यह मंदिर आजा वो नोगमा लाक यलाशगिर ची मराज ये कारू गामा के अंदर हमारे लोग इकटे कि दे इसके या ढाल इसके बाद मंदीर या जित्मल जी खाट आया वह एक साथ वोट दिया इसके बाद यह मंदीर यह रोड निर्वान हुआ और जित्मल जी खाट ने यह सालू किया यह मंदिर बन गया इसके बाद हम यहां अखन जो चलाते चलाते आ रहे हैं और 20-25 चाल हो गए यहां रहते हैं रात दिन चवा मैनू जगमेर दाम पर बहुत विकास होना चीए और बिजली की कमी है और पाने की कमी है और पोदे लगाना है बढ़िया सुविद पाने चीए और आसपास का ग्राउंड बहुत बढ़्या होना चीए और यहां से मंदिर बनाया और यहां पर पुराना मेल तालाब बना के इसकी हस्तापना करने के बाद बासवड़ा जी लेकी बासवड़ा की रियासत की अस्तापना हूई हैं यह राजा जगमाल शिंग ज जब उनकी रियास्त अलग हुई तो बड़ा बेटा होने के नाते वहाँ पे उनकी पिताजी की द्यान के बाद वह नीरे पाया फिर यहां के उन्होंने अपनी रियास्त यह डुंगोरपुर दरबार की रियास्त थी उसमें उनको बाहा स्वणा का प्रारम यहां से करके फिर बास्वाडा से लगबक 14 किलोमीटर की दूरी पर सुन्दर हरियाली वादियों के बीच में वसा जगमेरू धाम जो है वहाँ पर हजारों की संख्या में पर्यटक हनुमान जी के मंदीर पर अपनी आस्था लिया आते हैं यह जो इस्थल है यह शांदार ढंग से पर्यटन के लिए भी जानावाना जाता है और यहाँ पर जो लोग है यहाँ पर सभी लोग पूरी आस्था रखते हैं यह लगबक 600 वर्ष पुराना मंदीर है और इसके पश्चात बास्वाडा की बसा जो बास्वाडा बसा है इस बहुत ही वेवस्थिट डेवलप करने की भी आवश्चकता है यहाँ के लोग चाते हैं कि इस पिकनिक स्पोर्ट को बहुत ही सुन्दर तरीके से डेवलप किया जाए वाइस ओफ एमपी के लिए अब्दूलाली इरानी